Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम MA History के previous year के question paper को देखेंगे। इसका टॉपिक है principles of history और ये जो सेशनल एग्जाम होते हैं उसका ये previous year का question paper है, तो इससे आपको हेल्प मिल सकती है आपके एग्जाम के लिए। तो इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है इतिहास के प्रकार क्या हैं, व्याख्या कीजिए। What are the types of history, discuss. Discuss करना है इतिहास के प्रकार क्या हैं। फिर इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसी में जो फर्स्ट क्वेश्चन में एक अदर क्वेश्चन दिया हुआ है वो है define history and describe its scope, यानी कि इतिहास को परिभाषित करते हुए इसकी परिधि का वर्णन कीजिए। तो सबसे पहले आपको इतिहास को इसमें डिफाइन करना पड़ेगा, इतिहास को परिभाषित करना पड़ेगा, फिर इसकी परिधि क्या है उसका आपको वर्णन करना पड़ेगा। फिर इसका जो सेकंड क्वेश्चन है वो है काल विभाजन की क्या समस्याएं हैं, स्पष्ट कीजिए। यानी कि जब कोई हिस्टोरियन समय को बांटता है, यानी कि काल का विभाजन करता है, टाइम को डिवाइड करता है, तो उसके सामने क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती है ये आपको डिस्कस करना है, डिस्क्राइब करना है। तो काल वि-, अ, विभाजन की क्या समस्याएं हैं आपको स्पष्ट करना है। फिर यदि आपका कोई क्वेश्चन है या आपकी कोई क्वेरी है तो आप टेलीग्राम चैनल के में से जुड़ के मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, या आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है discuss history and other disciplines. तो हिस्ट्री का जो अदर सब्जेक्ट के साथ जो संबंध होता है वो आपको इसमें बताना है। तो ये था paper first principle of history. तो चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।